हेलो फ्रेंट्स मैं हूं काजल और स्वारत करती हूं आपका नोलिस गुरू काजल चैनल में आज आपकी क्लास 3 और डेली इविनिंग में 7 बजे आपकी ओलाइन क्लास चल रही है तो 20 कुशन आपको प्रोवाइट किये जा रही है जो कि आपके आने वाले एक्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपोटेंट है तो चलिए बीना टाइम वेस्ट कि अब आपकी वीडियो के स्टार्ट कर लेते हैं आज की इस वीडियो का फर्स्ट कोशन है कि IBM 1401 कि स्पीड़ी का कंप्यूटर है तो एक दो तीन या फिर चार तो IBM 1401 जो कि 5 अक्टूबर 1969 में क्या तो उप्षिन है नेट वर्किंग और्गनाईजेशन, इंटरनेट ओर्गनाईजर, नेट वर्किंग या फिन ननमिन्स इन में से कोई नहीं तो यहाँ पर तो पूछा गया है डोट नेट के बारे में मैं आपको एक बात बता दू यह जो डोमेन नेम होते हैं यह एक्जाम का किंग और्गनाईजेशन, नेट्सेया लिब्रा ओफिस काल्क में सेल को एड करने कि शोटकट कुण tamanho क्या है तो ओप्षिन है control plus plus, control plus minus, control plus colon या finnann means इन में से कोई नहीं तो कालक में एक cell है और इस cell में आपको दूसरी cell कुछ इस तरह से एड़ करनी है तो इसके लिए आप जो shortcut की use करोगे वो करोगे control के साथ plus plus ठीक है next है digital locker में अधित्तम कितना space होता है तो option है 1MB, 10GB, 1GB या फिर 1000MB तो इस digital locker में जो space होता है वो होता है next है फिलीकर क्या है तो option है browser, social networking, search engine या फिर funny website तो फिलीकर फिलीकर जो है एक guys social networking site है जो की photo को share करने के लिए काम की जाती है next है IDS का पूरा नाम क्या है तो option है international detection system, intrusion detection server, intrusion detection system या फिर none means इन में सी कोई नहीं तो IDS जो की क्या है एक security software है तो इस security software का जो full form है वो है intrusion detection system next है linux kernel का file name क्या है तो option है vm linux, vm linux, linux, linux या फिर kernel linux तो देखिए linux क्या है linux एक operating system है और इसमें पूछ रहा है कि इस file का क्या नाम है तो ये linux जो है operating system में boot file को या folder को क्या store करके रखता है तो उसका नाम है vm linux next है यदि libra office calc में 3 plus 4 into 5 का मान 23 होगा तो 3 plus 4 bracket band into 5 का मान कितना होगा तो option है 35, 60, 23 या फिर 45 तो यहाँ पर देखिए बात को समझिए यह है यहाँ आपर देखिए 3 plus 4 गुणा 5 तो अगर इसे solve करके देखिए तो 3 ऐसी लिख दिया चार पंजे 20 तो आ गया यहाँ पर इनके अनुमान के अनुसार 23 अभी यहाँ पर इसकी बात करें तो देखिए यहाँ पर यह bracket के अंदर है तो पहले यह दोनों जुड़ेंगे चार और 3 साथ हो गए अब इन्टू 5 कर दीजिए तो कितना आएगा 30 आ गया न तो option क्या हो गया एक करेक्ट हो गया next है इन में से कौन सी शोटकट कुंजी के द्वारा हम एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम पर जा सकते हैं तो option है control प्लस टेब, control प्लस shift, alter प्लस shift या फिर alter प्लस टेब तो बात की गई है एक प्रोग्राम से दूसरे मिंस next प्रोग्राम में जाने की तो इसके लिए जो use करते हैं वो करतें alter के साथ tab next है error 404 क्या दिखाता है option है page not found, server not found, connection error या फिर A और B दोनो तो error 404 जब भी आपने कोई website open की होगी तो उसमें आपको कुछ इस तरह का symbol दिखा होगा तो इसका मतलब होता है जब website ज़्यादा reload हो जाती है उसी website को बहुत सारे लोग जो है ना खोले रखते हैं तो हाँ पर page not found भी नहीं होता और server जो उस website को दिखता है वो भी not found होता है इसलिए हाँ पर A और B दोनों correct है next है printer की resolution किसमें मापी जाती है तो option है PPM में, DPI में, PPS में या फिर CPM में तो printer, printer की जो resolution होती है वो मापी जाती है DPI में जिसे बोलते है dots पर inch next है e-scan antivirus किस operating system दुवारा समर्थी थे तो option है Mac OS, Windows, Linux या फिर Android तो यह सारे क्या है guys यह सारे operating system है लेकिन यह आपर पूछ रहा है की e-scan जो है वो किसको support करता है मिस किसको समर्थ करता है तो यह करता है guys Windows को next है Libra Office spread seat में template का विस्तारित क्या होता है विस्तारित का is miss extension ठीक है यह क्या होता है यह पुछा गया है तो option है dot ods dot ots dot o t p तो यह पुछा गया है template का तो spread sheet में template का होता है dot ots next है yahoo mail में कितने MB की file attach की जा सकती है तो option है 15 MB की 20 MB की 25 MB की या फिर 30 MB की तो yahoo mail जैसे की google है गूगल एक search engine है और उसका Gmail से related है वो उसे पिरकार yahoo भी एक search engine है और इस यह भी एक yahoo mail से connected है तो इसमें जो फाइल attach की जाती है वो की जाती है complimentary metal oxide यह क्या करता है mother board में एक chip के रूप में इस्तित होता है मिन्स यह mother board का उपरी पार्ट होता है और जो की समय और दिनांग को स्रक्षित रखता है next है भारत में passport office कितने हैं तो option है 18, 37, 543 या फिर 36 तो passport office बोलो आप या फिर आप बोलो passport सेवा के इंदरबाद एक ही है तो passport क्या होता है जब भी आप क्या करते हो यह abroad के लिए traveling करने जाते हो तो उसके लिए एक need पढ़ती है ना passport की मिस यह आपकी एक identity card होता है तो पूरे भारत में पूछा गया तो भारत में जो passport office है वो यह गाई 37, next है M banking किसका उधारन है तो option है phone banking का, mobile banking का, telephone banking का या फिर internet banking का, तो M किसको शुकर रहा है mobile को, M4 mobile, तो यह हो गया mobile banking का, next है OSI का पूरा नाम बताईए तो option है open system international, open system interconnection, open system internet या फिर ननमेंस इन में से कोई नहीं, तो OSI जो की क्या है एक internet का model है, तो इसकी जो full form होती है, वो होती है open system interconnection, next है email से delete किया हुआ email, कितने दिन बाद trace folder से delete हो जाता है, तो option है 7 दिन, 30 दिन, 15 दिन, या फिर no limit, मिनस कोई सीमा ही नहीं है, email से जब कोई email जो है delete हो जाता है, तो ये post आए सीधा trace folder के अंदर, और trace folder से automatically इसकी delete होने की limit होती है, 30 दिन, और आज की इस वीडियो का last question है, कि सर्व परितम पंच card का प्रियों किसकी द्वारा किया गया, तो option है mark addresson, team burnally, harman holy rith, या फिर john marketing, तो punch card के जो inverter थे, वो थे guys, harman holy rith, तो ये थे आज के वो 20 questions, जो मैंने आपको provide की, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को कर देना, like हो, अगर आप channel पर नए, तो channel को कर देना, subscribe, फिर मिलेंगे आपसे, एक next वीडियो में, नए topic के स अभी के लिए, goodbye, take care, take care guys, and thank you for watching this video,